नमस्कार दोस्तों, स्वागेत है आप सभी का, आप देख रहे हैं सोहन सर्मा किचन किंग, मैं हूँ सोहन सर्मा और हाज मैं आपके साथ सेर करूँगा जौदपूर परसीद मिर्ची वड़े अगर आप मिर्ची वड़े खाने के शोकिन है ना, तो ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत ही बढ़िया रेसीपी होने वाली है, इसलिए वीडियो को सुरूशी लेके एंड तक पूरा जरूर देखना और पहली बार हमारा चैनल देखरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी दबादीजे बेल आइकन का बटन ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले, तो चलिए बनाते हम बढ़िया गर्मा गराम मिर्ची वड़ा, चलो शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने यह 500 ग्राम बोईल आलू लिया, जिसको मैंने चील लिया है, बोईल की हुए आलू है और यह मैंने 10 पीस करीब मिर्ची ली है, जिसमें मैंने देशी मिर्ची ली है, मोटी मोटी, और यह कुछ तीखी पतली मिर्ची भी है अगर आप यह थोड़ी कम तीखी होती है, थोड़ी ज़्यादा तीखी होती है और यह मैंने एक बड़ी चमच बारी कटी होई है हरी मिर्ची और यह बारी कटी होई एक बड़ी चमच जाद रख और यह दो बड़े चमच काजू की टुकडी ली है मैंने और अब आपको क्या करना है मिर्ची का डंठल नहीं हटाना है मिर्ची को इस तरीके से चाकू की मदद से बीज में चीरा लगाना है और इसके अगर अंदर जादा बीज हो तो थोड़ी से बीज आपको हटा देने ताकि स्पैसी कम हो इसी तरीके से सारी मिर्ची को आपको त्यार कर लेना है और ये में एक बड़े चमच साबुत धनिया एक चोटी चमच सौफ और आदा चोटी चमच काली मिर्च और ये एक साबुत सुकी लाल मिर्ची ये मसाला है बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है अगर आप इस तरीके से कूट कर लेंगे तो, इसको इस तरीके से हाथ से कूट कर नहीं, तो आप मिक्सी में भी कर सकते हैं, दरदरा कूटना है, इसको इस तरीके से कूट कर लेना है, इसकी खुश्बू बहुत अच्छी आती है, अगर फ्रेश इस तरीके से हम कूट के लेंगे ना, तो मीडची मैंने बैसन लिये है, नॉर्मल बैसन जो बारिक बैसन होता है, हम घर में राद दिनी यूज करते, वही वाला, दो कप अच्छे से बरबर के, और ये दो चुटकी मैंने मीटा सोडा लिये, इससे जाधा नहीं लेने आपको, दो चुटकी, ये मैंने मीटा सोडा डाल दिया, और ये आधा छोटी चमच मैंने अजवाइन लिये है, और ये दो तीन चुटकी हींग है, श्ट्रोंग हो तो कम डालिए, अगर नहीं श्ट्रोंग है तो दो तीन चुटकी डाल दीजी अच्छे से, इससे क्या है, मीटा थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, इसका बेटर त् किस तरीका के बेटर त्यार करना है, आपको पता है, हम जो चिला बनाते हैं, उससे थोड़ा टाइट बेशन होता है, इतना टाइट होता है कि हम मीर्ची डबोए, इसके अंदर मीर्ची के उपर बेशन लिप्टावा रहना चीए, ना कि मीर्ची डबोए ये बेशन उतर ज दाली हमने क्योंकि इसके अंदर सुवाद भी अच्छा हैगा बेशन के अंदर आजवाइन का कॉमिनेशन बहुत अच्छा है और हिंग डाली इससे भी बहुत फायदे हैं ताकि कोई पेट के अंदर नुकसान ना हो और पचने में भी दिक्कत ना हो मिर्ची बड़ा है तो इ जैसे तेल गरम हो गया मैंने ये दो चुटकी हिंग डाली है इसके अंदर और हिंग डालती है आपके पास दो बड़ी चमस काजू टुकडी है वो डाल दीजिए कटिंग की हुए काजू और गेश को कर दीजिए धीमियाज पर ताकि काजू भी है थोड़े से ब्राउन हो अब इस तरीके से इनको चला देंगे हम और हमारे पास जो 500 ग्राम आलू है उनको मैं ने बारी काट लिया था वो भी हम डाल देते हैं इसके अंदर 30 सेकंड चलाने के बाद यह 500 ग्राम बोईल आलू थे छीलके मैंने बारी काट लिया इनको यह बेने डाल दिये यह मसाला ही होता है मिर्ची वड़े जो मिर्ची बड़े की जान होता है और इसी से ही टेश्टी बनते हैं ये चटपड़ा अच्छा बनेगा ना तो मिर्ची बड़े बहुत ही अच्छे बनेगे अब हम इसके अंदर मसाले डाल देते हैं मैं नमक डाल रहा हूं आधा चोड़ी चमच आप स्वाद अनुसार डाल रहा हूं और इसके बाद हम इसको थोड़ा एसे टर्ण कर लेते हैं और चोथा ही छोड़ी चमच लाल मिर्ची पावडर डाल देते हैं ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि मिर्ची ओर रेड़ी है चोथा ही छोड़ी चमच डाल देते हैं ताकि कलर अच्छा है इसका और नरम हो जाए मसाला मैं पटेटो मेसर से इनको अच्छे से मेस कर लेता हूं ताकि मसाला हमें भरने में आसानी होए क्यों बड़ा-बड़ा होगा तो मिर्ची के अंदर भरेंगे तो दिक्कत होगी तोड़ा सा एक बड़ी चमच करीब इसके अंदर में पानी डाल रहा हूं क् इसके अंदर थोड़े नरम मसाला होता है थोड़ा नरम ताकि आसानी से भरा जाए और आसानी से मिर्ची के उपर चिपक जाए तो इस तरीके से देखिए ये मसाला बिल्कुल रेड़ी है अब हम अच्छे से इसके अंदर हरा धनिया डाल देते हैं एक दो बड़ी चमच ब बातबारी काटके डाल दीजिये मैंने अरशा धन्याग्या डाल दिया मसाला बिल्कुल रेड़ी है इनकाल देते हैं गेस को कर देते हैं बंद है तो ऊγको तो एक थैन्डा होने देत मैंने और कड़ाई भी आपको थोड़ी चोड़े टाइप में लेनी है और तेल भी इतना लेना है कि मिर्ची बढ़ा असानी से डिप हो जाए डूब जाए देखिए आप चम्मत से चाहे तो इस तरीके से मिर्ची के अंदर मसाला भर सकते हैं इस तरीके से मिर्ची के अंदर पतली मिर्ची हो तो उसके उपर थोड़ा ज्यादा यह पतली वाली मिर्ची है देखे इसके उपर थोड़ा ज्यादा मसाला बढ़ना है ताकि मिर्ची बढ़ा मोटे साइज में होए थोड़ा सा भर देंगे तो मिर्ची बढ़े में मसाला भी नहीं होगा और मिर्ची बढ़ चीह इसके अंदर और आप मिर्ची तीकी पसंद करते हो तो से तीकी लेजीए अच्छा गरम नहीं होगा, तो क्या होगा, मिर्ची बड़े कड़ाई के नीचे ही रह जाएंगे, आपस में चिपक जाएंगे, या कड़ाई के चिपक जाएंगे, बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेगे, शुरू शुरू में तेल अच्छा गरम होगा, तो मिर्ची बड़े देखे एक तो चिपक की गया है इस तरीके से आपको करना है अगर तेल थंडा होगा कम गरम होगा तो मिर्ची बड़े कड़ाई के नीचे रह जाएंगे आपस में चिपक जाएंगे और तेल गरम होगा तो मिर्ची बड़े को जाती ही बेशन को कवर कर लेगा तो वो चिपके ट्रम के उसको टैल में डाल देना है अब इनको आपको अच्छी तरीके से धीमी मीजियम आझ पर शेक्ट पर शेकना है इस यह तरीी से चलाते हुए को अच्छे बर्यां टेस्ट आएगा और बैसन कच्छा नहीं अपका कर लूगा इस तरी के से देखे मैंने चलाते चलाते बहूती अच्छी आच्छी तरी के से सेख लिया है साथ आठ मिनट लगे है मुझे धीमी मीडियम आज पे इन मीर्ची बड़ों को पकाते हुए अच्छे से पकाना है मीर्ची बड़ों को इस चीज़ का धरूर ध्यान रखिए ताकि मसाले में अच्छा टेस्ट बेठे अंदर और बेसन भी अच्छी तरीके से शिख जए एक एक करके मीर्ची बड़ों को हम बाहर निकाल लेते हैं मैं उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो फ्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और पहली बार हमारा चैनल देखरो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही दबा देना बेल अगिन का बटन क्यूंकि इस तरीके के धेरू वीडियो मैं लाता रहता हूँ मैंने दूसरा पावर भी डाल दिया इसी तरीके से आपको सारे मीर्ची वड़े बना कर तयार कर लेने है मैंने सारे मीर्ची वड़े बना कर तयार कर ले है आप इमली की चटनी के साथ खाईए मीठी के और चाए धनिये के चटनी के साथ खाईए थंडी के मौसम में बनाई है चाहिए बरसाथ के मौसम में बनाई है बहुत ही टेस्टी लगते हैं जुरूर बनाना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये मिर्ची बड़े कैसे लगए है कि मिर्ची बड़ा काटके दिखाता हूँ मैं आपको गरमा गरम है और आपको ब रीत्रप्सी!